Hello friends, welcome to study exam Friends, अगर आप किसी भी exam की त्यारी करें तो यह video आपके लिए बहुत ही important training वाली है Friends, जैसा कि आप सुब जानते हैं, quality exam point of view से कितनी important है हर बार exam में यह 5-6 marks की पूछे जाती है और Friends, इसमें जो articles हैं, वो हर बार 2-3 marks के पूछे जाते हैं तो इस वीडियो में हम important articles को discuss करेंगे, उन से related हर articles को हम discuss करेंगे, जो exam में पूछे जाते हैं Friends, अगर आप फर्स टाइम से चैनल पर विजिट करें तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए So don't wasting any further time, we come to topic So first question, सविधान द्वारा अनतिम रूप से पारिच सविधान के कुल कितने अनुचे तता अनुसू को शामिल किया गया था तो राइट अंसर हो जाएगा, option A, अनुचेद, 395 अनुचेद और 8 अनुचेद और अनुचेदों को स्विधान द्वारा अंतिम रूप से पारिज स्विधान में शामिल किया गया था Next question वर्तमान समय में भारती स्विधान में गन्ना की द्रिष्टी से कुल कितने अनुचेद और अनुचेद और अनुचेदों हैं तो फिलाल ये है 395 अनुचेद और 12 अनुचेद, option B Next question स्विधान के अनुचेद एग में भारत को क्या कहा गया है तो ये कहा गया है राज्यों का संग option A next question भारतिय स्युधान के कौन से अनुचेद नागरिकता से संबंदित है तो right answer हो जाएगा option B जो है अनुचेद 5 से 11 ये भारतिय स्युधान में नागरिकता से संबंदित है next question भारतिय स्युधान का कौन सा अनुचेद राष्टपती के पद के लिए पुने निर्वाचन की योगताएं निर्धारित करता है तो ये करता है राहिट अंसर हो जाएगा ओप्शन ए अनुछेद 57 जो है वो राष्टपती के पद के लिए पुने निर्वाचन की योगताएं निर्धारित करता है नेक्स्ट कुशन भारती से उधान के 21 अनुछेद में प्रेस की स्वतंतरता दी गई है तो राहिट अंसर हो जाएगा ओप्शन C अनुछेद 19 एक में जो है प्रेस की स्वतंतरता दी गई है नेक्स्ट कुशन मोलिक अधिकार के अंतरगत कौन सा अनुछेद बच्चो के शोशन से संबंदित है तो ये कौन सा है? राहिट अंसर इस ओप्शन D अनुछेद 24 चो है वो बच्चो के शोशन से संबंदित है नेक्स्ट कुशन भारतिय स्योईधान की किस अनुछेद के अंतरगत स्रवत्च नियाले की ने इंटरनेट की पहुँच को मोलिक अधिकार घोशित किया है भारत के प्रतेक नागरिक का कर्तेव्य होगा प्राकरतिक प्रयावरण का स्रक्षण एंसुधार यह कतन भारतिय स्योधान की किस अनुछेद से संबंदित है तो राहिट अंसर हो जायेगा अनुछेद 48A ओप्शन B यह जो है अनुछेद 48 क्या कहता है कि प्राकरतिक प्रयावरण का स्रक्षण एंसुधार भारत के प्रतेक नागरिक का कर्तेव्य होगा नेक्स्ट कुशन भारतिय स्योधान की किस अनुछेद में मोलिक कर्तेव्यों की चर्चा की गई है अनुछेद 51 में जो है भारतिय स्योधान में मोलिक कर्तेव्यों की चर्चा की गई है नेक्स्ट कुशन भारतिय स्योधान के अंतरगत कल्याणकारी राज्य की अवधार्णा की इस अनुछेद में वर्णित है तो राइट अन्सर हो जाएगा ओप्शन C अनुछेद 39 में जो है भारतिय स्योधान के अंतरगत कल्याणकारी राज्य की अवधार्णा वर्णित है नेक्स्ट कुशन भारत की स्योधान की किस अनुछेद के अंतरगत भारत के राष्टपती पर महाभ्योग चलाया जा सकता है स्योधान की किस अनुछेद में उप्राष्टपती पत का प्रावधान किया गया है तो राइट अन्सर हो जाएगा ओप्शन सी अनुछे 63 में राष्टपती पत का प्रावधान किया गया है नेक्स्ट कुशन कौन सा अनुछे संसद के दो अधिवेशनों की भी 6 मा का अंतराल अनुछे 63 में अनिवारता का उलेख करता है तो राइट अन्सर हो जाएगा उसका ओप्शन डी अनुछे 85 85 में जो है संसर के दो अधिवेशनों की भी 6 मा के अंतराल अनुछे 63 में की अनिवारता का उलेख करता है स्विधान की किस अनुछे के अंतरगत राष्टपती अध्याधेश जारी करता है इंपोर्टेंट क्विशन है तो राइट अंसर हो जाएगा उप्शन बी अनुछे 123 में स्विधान के अंतरगत राष्टपती अध्याधेश जारी कर सकता है और ये मैक्सिम्म 6 मा तक इसकी अनुपालना की जा सकती है इसका राष्ट अंसर हो जाएगा उप्शन C अनुछेद 123 में स्विधान के अनुछेद के अनुछेद पर महा ब्योग चलाए जाने का प्रावधान है नेक्स्ट कुशन भारतिय स्विधान का कौन सा अनुछेद संसत को अंतराष्टी यह समझोतों को लागू करने के लिए विधी निर्मान करने की शक्ति प्रदान करता है तो right answer हो जाएगा option C, अनुछेत तो सुत्रेपन जो है ये भारती स्यविधान में अनसंसत को अंतराष्टिय समझोतों को लागू करने के लिए विधी का निर्मान करने की शक्ति प्रदान करता है Next question भारती स्यविधान के किस अनुछेत के अंतरगत वित आयोग के गठन का प्रावदान है Most important question है तो right option हो जाएगा option B, अनुछेत 280 में भारती स्यविधान के 280 के अनुछेत के अंतरगत वित आयोग के गठन का प्रावदान है बार बार पूचा जाने वाला question है Next question सविधान का अनुच्छे 312 किस से संबंदित है इंपोर्टेंट तो राइट अंसर हो जाएगा option C अखिल भारतिय सेवां से नेक्स्ट क्यूशन भारतिय सविधान की किस अनुच्छेद में अनुसूचित जाती के लिए एक प्राश्टी आयोग का प्रावधान किया गया है तो राइट अंसर हो जाएगा option D अनुच्छे 338 में अनुसूचित जाती के लिए एक राश्टी आयोग का प्रावधान किया गया है नेक्स्ट क्यूशन सविधान की किस अनुच्छेद के अंतरगत हिंदी को राज भाषा का दर्जा प्रदान किया गया है तो right answer हो जाएगा option A. 343.1 में हिंदी भाषा को राज भाषा का दर्जा प्रदान किया गया है Next question सविधान के किस अनुचेत के अंतरगत राष्टपती राष्टी आपातकाल की घोशना करता है तो right answer हो जाएगा इसका option D. 352 में राष्टपती राष्टी आपातकाल की घोशना करता है Next question सविधान के किस अनुचेत के तहत राज्यों में सविधानिक तंतर के विफल होने पर राष्टपती शाषन लागू किया जा सकता है तो right answer हो जाएगा इसका आपना option B. अनुचेत 356 में राज्यों में सविधानिक तंतर के विफल होने पर राष्टपती शाषन लागू किया जा सकता है और इस सबसे पहले कौन से स्टेट में लागू कुआ था? पंजाब में Next question सविधान के किस अनुचेत के अधार पर वित्या पातकल की घोषना राष्टपती करता है? तो right answer हो जाएगा option C. अनुचेत 360 में 360 के अधार पर वित्या पातकल की घोषना राष्टपती करता है Next question सविधान में मंत्री मंडल शब्द का एक बार परियोग हुआ और वह मिनमें से कौन से अनुचेत के अनुचेत के अनुचेत का परियोग हुआ था? right answer है इसका हो जाएगा option D. अनुचेत 352 में मंत्री मंडल शब्द का एक बार परियोग हुआ था Next question सविधान के किस अनुचेत के अंतरगत परतेक राजे मात्र भाषा का परसार एव अनुदेश प्रात्मिक शिक्षा में लागू कर सकता है next question सविधान के किस अनुचेत में सविधान के शंशोदन की परक्रिया को लेक किया गया है next question सविधान के किस अनुचेत में यह व्यवस्ता की गई है कि परतेक राजे की शिक्षा के प्रात्मिक स्तर पर मात्र भाषा में शिक्षा की प्रयाप्त सुविधाओं की व्यवस्ता करने का प्रयास करेगा तो इसका right answer हो जाएगा option B अनुचेत 350 में परतेक राजे शिक्षा के प्रात्मिक स्तर पर मात्र भाषा में शिक्षा की प्रयाप्त सुविधाओं की व्यवस्ता करने का प्रयास करेगा next question भारती स्विधान की किस अनुचेद में विभिन राज्यों से संबंदित विशिष्ट प्रावधान का उलेख है तो right answer हो जाएगा option C अनुचेत 371 में विभिन राज्यों से संबंदित विशिष्ट प्रावधान का उलेख है next question भारती स्विधान की किस अनुचेद में 17 में उपब्द किया गया है तो अनुचेद 17 में इन में से कौन सी चीजें शामिल है तो इसमें कौन सा किस से रिलेटेड है ये option B से और 18 में क्या होगा अनुचेद 18 में होगा पदवियों का उल्मूनन दोनों important है next question भारती स्विधान की किस अनुचेद में राज्य सरकार को गराम पंचायत का संगठन का निर्देश देता है next question भारती स्विधान के किस अनुचेद में अनुचेद जातियों के लिए राश्टी आयोग का प्रावधान है next question वित विधेक के बारे में विशेश उपब्द किस अनुचेद के अंतरगत किया गया है next question स्विधान के किस अनुचेद के अंतरगत लोग सेवा आयोग के सदस्य को हटाया जा सकता है next question स्विधान के किस अनुचेद में राज्जों द्वारा प्रात्मिक शिक्षा को मात्र भाषा में दिये जाने का प्रावधान है next question भारतिय स्विधान में समानता का अधिकार पांच अनुचेदों द्वारा प्रदान किया गया है यह इन में से कौन से है right answer है इसका हो जाएगा option c अनुचेद 14 से 18 तक और जो अनुचेद 14 है यह right to equality को दर्शाता है right to equality important है next question भारतिय स्विधान की 21 सानुचेद केंतरगत भारत सरकार का दैत्तव है कि भारी आकर्मण एव आंत्रिक अशांती से राजो की रक्षा करे तो राइट अंसर हो जाएगा Option D अनुछे 352 में भार्ड सरकार का दायुत्व है कि वैं भारी आकर्मन एव आंत्री कशान्ति से राजों की रक्षा करे Next question भारती सिधान की किस अनुछेद में भारती नागरिकों मूल करतावया शामिल है तो इसका right answer हो जाएगा option A, अनुश्यद 51, A में भारती नागरिकों के मूल करताविया शामिल है 1976 में ये 10 थे but 2002 में जो 86th constitutional amendment हुआ था उसके बाद ये fundamental duties जो है ये 11 हो गई है Next question भारती स्विधान के 21 अनुश्यद में अपनी पसंद के व्यक्ति से व्यवाय करने के लिए किसी व्यक्ति के अधिकार को selection देता है यह क्यों से अनुश्यद में शामिल है तो right answer हो जाएगा इसका option C. अनुशेद 21 में अपनी पसंद के व्यक्ति से विवाय करने की शक्ति प्रदान या अधिकार प्रदान करता है next question चुनाव आयोग किस अनुशेद के अंतरगत स्थापित किया गया है तो right answer हो जाएगा option A. अनुशेद 324 में चुनाव आयोग को स्थापित किया गया है next question भारती सविधान के 21 अनुशेद में राज्य को साहता और सलाह देने के लिए मंत्री परिशत के बारे में बताया गया है तो right answer हो जाएगा option A. अनुशेद 163 में राज्यपाल को साहता और सलाह देने के लिए मंत्री परिशत के बारे में बताया गया है next question भारती सविधान के किस अनुशेद में राज्यपाल की नुक्ति के बारे में बताया गया है तो right answer हो जाएगा option D. अनुशेद 165 में राज्यपाल की नुक्ति के बारे में बताया गया है next question भारती सविधान के किस अनुशेद में वार्षिय वित्य विवरन के बारे में बताया गया है तो right answer हो जाएगा option B. अनुशेद 112 में ठीक है और 117 में है annual financial statement के बारे में बताया गया है next question भारती सविधान की किस अनुशेद में धन विद्य विवरन के बारे में बताया गया है तो right answer हो जाएगा option B. अनुशेद 110 में धन विद्य की परिवाशा के बारे में बताया गया है नेक्स्ट कुशन भारतिय स्विधान के किस अनुच्चेद में कुछ रेट निकालने की उच न्याले की सकती के बारे में अनुच्चेद 226 में उच न्याले की सकती के बारे में बताया गया है रेट निकालने के लिए और जो य aligned condition सुप्रीम कोर्ट के लिए यह अनुछेद 26 में नेक्स्ट कुशन यह जो सुप्रीम कोर्ट के लिए जो रिट निकालने के शक्ति का प्रावतान यह है आर्टिकल 32 में और जो उच्च नियल्या के लिए है यह 226 में बहरती स्विधान के 21 निखएद में नए राज़ों का निर्माण और वर्तमान राज़ों की छेत्रों सीमाओं या नामों से प्रिवर्वर्टन के बारे में बताया गया है तो इसका रायot अंसर हो जाय cock Again Option C. 3 में राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों की छेत्रों, सिमाओं या नामों में प्रिवर्तन के बारे में बताया गया है Next question भारतिय स्युधान के किस अनुच्छेद में वीधी के समक्ष सम्ता के बारे में बताया गया है Right answer हो जाएगा Option D. 64 में वीधी के समक्ष सम्ता के बारे में बताया गया है Next question भारतिय स्युधान के किस अनुच्छेद में अनुच्छ उच्तम न्याले से प्रामर्ष करने के लिए राष्टपती के शक्ती के बारे में बताया गया है Most important question है इसका Right answer हो जाएगा Option A. 143 में उच्तम न्याले से प्रामर्ष करने की राष्टपती के शक्ती के बारे में बताया गया है बार-बार आने वाला question है Next question भारतिय स्युधान के किस अनुच्छेद में ग्राम पंच्छायतों के संगठन हेतु के निर्देश के बारे में बताया गया है बार-बार पूछे जाने वाला question है तो राहिट अन्सर हो जाएगा इसका option B. अनुच्छेद 40 में ग्राम पंच्छायतों के संगठन हेतु के निर्देश के बारे में बताया गया है Next question भारती सुईधान की 21 अनुच्छेद में बताया गया है कि राज उपराष्टपती राज्यसभा का पदेन सभापती होगा तो राहिट अन्सर हो जाएगा अनुच्छेद 64 में बताया गया है कि उपराष्टपती राज्यसभा का पदेन सभापती होगा तो फ्रेंड्स यहां पे अपनी वीडियो कंप्लीट होती है